नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम चर्चा करेंगे कि कैसे भारत का बजट 2024 से 25 दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों की नींदें उड़ाकर रख दी है। क्या भारत सच में सुपर पावर बनने की राह पर है? इस वीडियो में हम आपको सभी पहलुओं से रूबरू कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ दिनों पहले भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने साल 2024 से 25 का यूनियन बजट पेश किया और इस बजट ने न सिर्फ भारतीय नागरिकों को बल्कि दुनिया भर के आर्थिक विशेषज्ञों को चौंका दिया है। इस बजट में कई ऐसे बड़े ऐलान हुए हैं जो भारत की अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्रिटिकल मिनेरल्स की माइनिंग और प्रोसेसिंग की। यह वो सेक्टर है जिसमें भारत ने कदम रखा है और जो भारत को भविष्य में सुपर पावर बना सकता है। अभी तक हम इन मिनेरल्स को चीन और कजाकिस्तान जैसे देशों से खरीदते थे, लेकिन अब भारत खुद इन मिनेरल्स को माइन और प्रोसेस करेगा। क्रिटिकल मिनेरल्स में लिथियम, कोबाल्ट और निकेल जैसे मिनेरल्स शामिल है, जिनका उपयोग बैटरी, इलेक्ट्रॉनिक्स और अन्य हाईटेक उपकरणों में होता है। इसके जरिए भारत अपनी डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ावा देगा और विदेशी निर्भरता को कम करेगा। दूसरा बड़ा खुलासा यह है कि जेपी मॉर्गन ने भारतीय बॉन्ड्स में 40 बिलियन डॉलर का निवेश किया है। यह निवेश न सिर्फ भारतीय अर्थव्यवस्था में बड़ा योगदान देगा बल्कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को भी तेजी से आगे बढ़ाने में मदद करेगा। इस निवेश से भारत के रेलवे प्रोजेक्ट्स जैसे बुलेट ट्रेन और अन्य हाई स्पीड रेल कॉरिडोर को चीन और जापान से भी ज्यादा एडवांस बनाया जा सकता है। 40 बिलियन डॉलर का निवेश कोई छोटा अमाउंट नहीं है। दुनिया में लगभग 30 देश ऐसे हैं जिनकी इकोनॉमी इसके आसपास भी नहीं है। बजट 2024 से 25 में एक और महत्वपूर्ण पहलू डिजिटल कनेक्टिविटी को लेकर है। भारत के गांवों में 4G और 5G सेवाओं को तेजी से बढ़ावा दिया जाएगा। इसका मकसद है कि देश के हर कोने तक तेज और भरोसेमंद इंटरनेट सेवा पहुंच सके। सबसे पहले क्रिटिकल मिनेरल्स की माइनिंग और प्रोसेसिंग की बात करते हैं। क्रिटिकल मिनेरल्स जैसे कि लिथियम, कोबाल्ट और निकेल आधुनिक तकनीक और ऊर्जा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इन मिनेरल्स का उपयोग बैटरी, इलेक्ट्रॉनिक्स और अन्य हाईटेक उपकरणों में किया जाता है। भारत अब इन मिनेरल्स को माइन और प्रोसेस करने जा रहा है, जो हमारी डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ावा देगा और विदेशी निर्भरता को कम करेगा। भारत की इस पहल से देश में नौकरियों का सृजन होगा और यह सेक्टर विदेशी निवेश को भी आकर्षित करेगा। इससे न केवल हमारी अर्थव्यवस्था मजबूत होगी बल्कि तकनीकी विकास में भी तेजी आएगी।
क्रिटिकल मिनेरल्स का घरेलू उत्पादन भारत की आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देगा और इससे हम अंतर्राष्ट्रीय बाजार में प्रतिस्पर्धा कर सकेंगे। इस पहल से न सिर्फ आर्थिक लाभ होंगे, बल्कि इससे हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा भी मजबूत होगी। अब हम इन महत्वपूर्ण मिनेरल्स के लिए विदेशी देशों पर निर्भर नहीं रहेंगे। अब बात करते हैं जेपी मॉर्गन के 40 बिलियन डॉलर के निवेश की। जेपी मॉर्गन ने भारतीय बॉन्ड्स में इस बड़े अमाउंट का निवेश किया है, जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बड़ा बूस्ट है। इस निवेश से हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को तेजी से आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। इस निवेश से भारत के रेलवे प्रोजेक्ट्स जैसे बुलेट ट्रेन और अन्य हाई स्पीड रेल कॉरिडोर को चीन और जापान से भी ज्यादा एडवांस बनाया जा सकता है। 40 बिलियन डॉलर का निवेश कोई छोटा अमाउंट नहीं है। दुनिया में लगभग 30 देश ऐसे हैं जिनकी इकोनॉमी इसके आसपास भी नहीं है। इस निवेश से भारत अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को विश्वस्तरीय बना सकता है। डिजिटल कनेक्टिविटी के क्षेत्र में भी भारत ने बड़ी योजनाएं बनाई है। भारत के गांवों में 4G और 5G सेवाओं को तेजी से बढ़ावा दिया जाएगा। इसका मकसद है कि देश के हर कोने तक तेज और भरोसेमंद इंटरनेट सेवा पहुंच सके। डिजिटल कनेक्टिविटी में सुधार से ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाएं और रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। इससे भारत की अर्थव्यवस्था में एक नया आयाम जुड़ेगा। डिजिटल कनेक्टिविटी का बढ़ावा देने से न सिर्फ इंटरनेट सेवाएं बेहतर होंगी, बल्कि इससे ई कॉमर्स और अन्य ऑनलाइन सेवाओं में भी तेजी आएगी। बजट 2024 से 25 में और भी कई महत्वपूर्ण पहलू शामिल है, जैसे कि घरेलू उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए कई प्रोडक्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ा दिया गया है। इससे चीन और अमेरिका को बड़ा झटका लगेगा। घरेलू उद्योगों को बढ़ावा देने से हमारे Make in India अभियान को भी मजबूती मिलेगी। इससे न केवल रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, बल्कि हमारी अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी। बजट 2024 से 25 में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी बड़ी राशि आवंटित की गई है। इससे हमारे रेलवे, हवाई अड्डे, बंदरगाह और सड़कों के विकास को गति मिलेगी। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में निवेश से देश में व्यापार और निवेश के अवसर बढ़ेंगे। इससे हमारी अर्थव्यवस्था में स्थिरता और विकास सुनिश्चित होगा। बजट अनाउंसमेंट के बाद भारतीय शेयर बाजार में भी उतार चढ़ाव देखने को मिला। कुछ दिन मार्केट ऊपर गई और कुछ दिन नीचे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मार्केट के नीचे जाने पर भी आप पैसे कमा सकते हैं? भारत के बजट 2024 से 25 में की गई घोषणाएं एक साहसिक कदम है।
इससे न केवल घरेलू उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों का भी भरोसा बढ़ेगा। क्रिटिकल मिनेरल्स की माइनिंग और प्रोसेसिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और डिजिटल कनेक्टिविटी के क्षेत्र में किए गए निवेश से भारत की अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयां मिलेंगी। भारत की यह पहल न केवल आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि इससे हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा भी मजबूत होगी। अब हम इन महत्वपूर्ण मिनेरल्स के लिए विदेशी देशों पर निर्भर नहीं रहेंगे। भारत के बजट 2024 से 25 के इन पहलुओं ने दुनिया भर में हलचल मचा दी है। यह देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में भारत की अर्थव्यवस्था कैसे विकसित होती है। भविष्य की संभावनाओं की बात करें तो भारत के पास असीमित अवसर है, लेकिन हमें इन अवसरों का सही तरीके से उपयोग करने के लिए चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा। भारत को अपनी नीतियों में स्थिरता और पारदर्शिता बनाए रखनी होगी। इसके साथ ही हमें भ्रष्टाचार और लालफीताशाही से भी निपटना होगा। अगर हम इन चुनौतियों का सामना कर सके तो कोई भी ताकत हमें सुपरपावर बनने से नहीं रोक सकती। भारत का भविष्य उज्जवल है और यह बजट 2024 से 25 इसकी दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। मुझे उम्मीद है कि इस बजट से हमारे जीवन स्तर में सुधार होगा और रोजगार के नए अवसर मिलेंगे। डिजिटल कनेक्टिविटी में सुधार से हमारे बच्चों की शिक्षा में भी मदद मिलेगी। हमें उम्मीद है कि सरकार इस पर तेजी से काम करेगी। क्रिटिकल मिनेरल्स की माइनिंग और प्रोसेसिंग से हमारी अर्थव्यवस्था को बड़ा बूस्ट मिलेगा। हमें उम्मीद है कि इससे हमारे देश में नए उद्योग स्थापित होंगे। दोस्तों, आपने देखा कि आम जनता इस बजट को लेकर कितनी उत्साहित है। यह बजट वाकई में एक गेम चेंजर साबित हो सकता है। अंत में यह कहना गलत नहीं होगा कि भारत का बजट 2024 से 25 एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हो सकता है। इस बजट ने न केवल आर्थिक दृष्टि से बल्कि सामाजिक और तकनीकी दृष्टि से भी भारत को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का वादा किया है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके कमेंट्स का इंतजार कर रहे हैं। आप हमें बताएं कि आप इस बजट के बारे में क्या सोचते हैं और आपको कौन सा पहलू सबसे ज्यादा पसंद आया। धन्यवाद और हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब बटन को दबाना न भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई और रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए अलविदा।